कपास के उत्पादन में महराष्ट क्यों परसिद्ध है अरिवा कपास के उत्पादन में महराष्ट परसिद्ध है आखिर क्यों छात्रों हम जानते हैं कपास के उत्पादन के लिए काली मिटी चाहिए कौन से मिटी चाहिए काली मिटी क्योंकि ये काफी उर्वर होती है काफ जाती है यही कारण है कि महाराज़ने कपास का उत्पादन अधिक होता है बस इसका सठीक अंसर है तो यहां पर हम लिखेंगे कपास कपास के उत्पादन के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है होती है आगे लिखिए यह मिट्टी यह मिट्टी काफी काफी उर्वर उर्वर होती है हमारी हमारी देश के महारास्ट में दक्कन के पठारी छेत्रों में इस प्रकार के मिट्टी पाई जाती हैं यही कारण है यही कारण है की महाराश्ट्र महा महाराश्ट्र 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 में कपास का उतपादन अधिक होता है होता है आप समझ गए हैं यदि पूछा जाए कपास के उत्पादन में महराश्ट क्यों परसिद है तो आप इसका सठी के अंसा दिखेगा कपास के उत्पादन के लिए काले मिट्टी उप्युक्त होती है कपास के बारे में आप जानते हैं कपास एक प्रका का रूई होता है जैसे आप तस्विर में देख रहे हैं यही है कपास और यह रूई जो है यह वस्तर बनाने के काम में आता है या फिर औस्थी के जो काम में भी उप्योग होता है रूई का ठीक है इसरुई का जो है औस्ति में हम लोग उप्योग करते हैं कपास के उत्पादन के लिए काली मिटी उप्योगत होती है और देखिए कपास के उत्पादन ये जो आप देखे हैं इसके उत्पादन के लिए काली मिटी चाहिए कौन से मिटी? काली मिटी यह मिटी काफी उर्बर होती है यानि कि यह मिटी जो होती है यह काली मिटी काफी उर्बर यानि उपजावू होती है हमारे देश के महाराष्ट में दक्कन के पठारी शेत्र में इस प्रकार के मिटी पाई जाती है यही कारण है कि महाराश्ट में कपास का उत्पादन अधिक होता है और देखिए यही कारण है कि महाराश्ट में कपास की उत्पादन अधिक होता है और इसलिए महाराश्ट कपास उत्पादन में प्रसिद्ध है